HELLO Parents, मैं doctor अविनाश बोथरा, पीडियाट्रिशियन। आज 6 अक्टूबर वर्ल्ड cerebral palsy day के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। इसे सेलिब्रेट करने का इम्पोर्टेंट रीज़न ये है कि हम इसके बारे में अवेयरनेस है वो स्प्रेड करना चाहते हैं। cerebral palsy से अफेक्टेड लोग, उनकी फैमिली और उनके फ्रेंड्स को ये बताना चाहते हैं कि ये डिजीज़ को कैसे डायग्नोज किया जाए, इसका ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है, तथा इस डिजीज़ से अफेक्टेड लोगों का कैसे ख्याल रखा जाए। तो आज हमारे साथ हैं doctor Anshita Arora, child neurologist, जिनसे हम डिटेल में समझेंगे कि वर्ल्ड cerebral palsy क्या है।
नमस्ते, मैं doctor Anshita Arora, paediatric neurologist, GBH general hospital से। cerebral palsy बच्चों में होने वाली एक कॉमन न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है। इसके बावजूद इस समस्या को बहुत कम जाना और समझा गया है। यही रीज़न है कि cerebral palsy से इफेक्टेड बच्चों को प्रॉपर मेडिकल अटेंशन और अर्ली न्यूरो डेवलपमेंट थेरेपी नहीं मिल पाती। इसी जागरूकता को बढ़ाने के लिए हर वर्ष 6 अक्टूबर को वर्ल्ड cerebral palsy डे मतलब विश्व cerebral palsy दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस साल मतलब 2023 का वर्ल्ड cerebral palsy डे का थीम है टुगेदर स्ट्रॉन्गर, मतलब हम सब साथ मिलकर बहुत कुछ चेंज क्रिएट कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं cerebral palsy से जुड़े कुछ मिथ्स एंड फैक्ट्स के बारे में। cerebral palsy बच्चों में होने वाले एक मस्तिष्क से जुड़ी समस्या है जिसमें शारीरिक गतिविधि, बॉडी मूवमेंट्स या पोस्चर प्रभावित होता है। ये कॉम्प्लेक्स कंडीशन है जिसमें मोटर डेवलपमेंट डिले के साथ-साथ में बहुत सारे सिस्टम्स का इन्वॉल्वमेंट हो सकता है, जैसे स्पीच एंड लैंग्वेज डिले मतलब भाषा में देरी, मानसिक विकास में देरी, स्लीप प्रॉब्लम्स, ऑर्थोपेडिक मतलब हड्डियों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स, बिहेवियरल इश्यूज मतलब स्वभाव से जुड़ी परेशानियां, सुनने और देखने की दिक्कत, ये सब इसका एक हिस्सा हो सकते हैं। cerebral palsy के कारण गर्भावस्था के किसी भी चरण में देखने को मिल सकते हैं, जैसे जन्म से पूर्व, जन्म के समय, जन्म के बाद या फिर शुरुआती कुछ वर्षों में जब मस्तिष्क का डेवलपमेंट, जब विकास हो रहा होता है। और कुछ मुख्य कारणों की बात करें तो ऑक्सीजन की कमी होना, शुगर की कमी होना, अधिक पीलिया हो जाना या फिर गर्भावस्था के किसी भी चरण में इन्फेक्शंस हो जाना। इसके अलावा भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से cerebral palsy हो सकती है। आ, बहुत महत्वपूर्ण जानने की बात यह है कि cerebral palsy के शुरुआती लक्षणों को कैसे पहचाना जाए, जिन्हें हम रेड फ्लैग साइंस भी कहते हैं। तो आ, बच्चा जब शुरुआती अवस्था मतलब अर्ली एज में होता है तो बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन, सुस्त रहना, दूध सही से नहीं पीना या कुछ असामान्य गतिविधियां होना cerebral palsy के संकेत हो सकते हैं, जिन्हें हम रेड फ्लैग साइंस कहते हैं। और बढ़ती उम्र के साथ अगर एज अप्रोप्रिएट विकास नहीं हो पा रहा है, जैसे बैठना, चलना, बात करना या फिर मानसिक विकास, तो ये भी cerebral palsy के लक्षण हो सकते हैं। इन लक्षणों को समय पर पहचानना और जल्दी से जल्दी मेडिकल कंसल्ट और न्यूरो डेवलपमेंट थेरेपी, जिसमें occupational, physio, behaviour therapy, speech therapy का एक इम्पॉर्टेंट रोल होता है, यही cerebral palsy के होलिस्टिक मैनेजमेंट का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है। आज विश्व cerebral palsy दिवस पर हमारा उद्देश्य यही है कि हम cerebral palsy के बच्चों को समय पर उपचार प्रोवाइड कर सकें, उन्हें कॉम्प्लिकेशन से बचा सकें, उन्हें और उनके परिवार को एक गुणवत्तापूर्वक जीवन दे सके, ताकि ये बच्चे और बड़े होने के बाद इन्हें दुनिया में एक प्रॉपर अवसर और अधिकार मिल सके। धन्यवाद।